नमस्कार kisan साथियों, मैं हूँ आपका पटेल भाई। Krishi Network के यूट्यूब चैनल में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ। नई जगह, नई फसल और नया kisan. आज का एपिसोड है मशरूम की खेती कैसे करें। मशरूम की खेती के लिए कैसी जलवायु की आवश्यकता होती है, किस तरह से मशरूम की खेती के लिए साधन सामग्री की आवश्यकता होती है, इसके बारे में पूरी तरह से आज हम जानेंगे। दोस्तों, आदिवासी इलाका महाराष्ट्र के नंदुरबार ज़िले को कहा जाता है। नंदुरबार ज़िले में कई ऐसे लोग हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है, तो राजेंद्र वसावी जी ऐसे लोगों को खेती करने के लिए तैयार करते हैं जो अपने घर में ही मशरूम की खेती अच्छे से की जा सकती है। हमारे कुछ आदिवासी बांधव मतलब भाई ऐसे हैं जिनके पास खेती नहीं है, उनको अपने ही घर में किस तरह से मशरूम की खेती की जाती है इसका कई सालों से प्रशिक्षण दे रहे हैं और उसमें वो सफल भी हो रहे हैं। तो आज दोस्तों हम इन किसानों के बारे में जानेंगे कि ये किस तरह से खेती करते हैं। दोस्तों, पिछले कुछ वर्षों में भारतीय बाज़ार में मशरूम की मांग तेज़ी से बढ़ी है। जिस हिसाब से बाज़ार में इसकी मांग है उस हिसाब से अभी इसका उत्पादन नहीं हो रहा है। ऐसे में kisan मशरूम की खेती कर कर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। पिछले कई वर्षों से मशरूम की खेती का प्रशिक्षण राजेंद्र वसावे जी नंदुरबार ज़िले में दे रहे हैं। तो वो कहते हैं कि तीन तरह के मशरूम का उत्पादन होता है। अभी सितंबर महीने से नौ पंद्रह नवंबर तक डिग्री मशरूम का उत्पादन कर सकते हैं। इसके बाद आप बटन मशरूम का उत्पादन कर सकते हैं। फरवरी मार्च तक ये फसल चलती है। इसके बाद मिल्की मशरूम का उत्पादन कर सकते हैं जो जून जुलाई तक चलता है। इस तरह आप साल भर मशरूम का उत्पादन कर सकते हैं। दोस्तों, तीन तीन तरह के मशरूम की खेती कर सकते हैं। पहला है बटन मशरूम, दूसरा है ढिंगरी मशरूम, आयस्टर मशरूम कहा जाता है, और तीसरा है दुधिया मशरूम जिसे हम मिल्की मशरूम कहते हैं। तो दोस्तों, आयस्टर मशरूम कैसे उगाते हैं उसकी पूरी जानकारी हम देखते हैं कि आयस्टर मशरूम की खेती बड़ी आसान और सस्ती है। इसमें दूसरे मशरूम की तुलना में औषधीय गुण भी अधिक होते हैं। दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई एवं चेन्नई जैसे महानगरों में इसकी बड़ी मांग है। इसलिए विगत तीन वर्षों में इसके उत्पादन में दस गुना वृद्धि हुई है। जैसे हम देखते हैं कि कई राज्यों में जैसे तमिलनाडु है, उड़ीसा है, तो ये गांव-गांव में वहाँ पर बिकता है। कर्नाटक राज्य में भी इसकी खपत काफ़ी है। महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है या पश्चिम बंगाल है, केरला है, राजस्थान और गुजरात जैसे राज्यों में भी ऑयस्टर मशरूम की कृषि लोकप्रिय हो रही है।
दोस्तों, ऑयस्टर की खेती के बारे में कहते हैं कि स्पॉन मतलब जिसे हम बीज कहते हैं, के ज़रिए मशरूम की खेती की जाती है। इसके लिए सात दिन पहले ही मशरूम के स्पॉन मतलब बीज लेना आवश्यक होता है। ये नहीं कि एक महीने पहले मशरूम का स्पॉन लेकर रख ले, इसके बीज, इसके बाद बीज खराब होने लगते हैं। इसके उत्पादन के लिए आप भूसा, पॉलीबैग, कार्बोडाजियम, फार्मोलियन और स्पॉन मतलब बीज की ज़रूरत होती है। 10 किलो भूसे के लिए एक किलो स्पॉन की ज़रूरत होती है। इसके लिए पॉलीबैग, कार्बोडाजिम, फार्मोलिन की ज़रूरत होती है। तो आप कैसे शुरुआत कर सकते हो? तो आप 10 किलो भूसा लें, जिसमें 100 लीटर पानी में भिगोया जाता है। इसके लिए 150 मिली फार्मलिन, 7 ग्राम कार्बोडाजिन को पानी में घोलकर इसमें 10 किलो भूसा डुबोकर शोधन किया जाता है। भूसा भिगोने के बाद लगभग 12 घंटे, यानी अगर सुबह फैलाते हैं तो शाम को और शाम को फैलाते हैं तो सुबह निकाल ले। इसके बाद भूसे को किसी जालीदार बैग में भरकर या किसी चारपाई पर फैला देते हैं, जिससे अतिरिक्त पानी निकल जाता है। दोस्तों, इसके बाद एक किलो सूखे भूसे को एक बैग में भरा जाता है। एक बैग में तीन लेयर लगानी होती है। एक लेयर लगाने के बाद उसमें स्पॉन की किनारे किनारे रखकर उस पर फिर से भूसा रखा जाता है। इस तरह से एक बैग में तीन लेयर लगाना होता है। दोस्तों, पंद्रह दिनों में मिलने लगेगा ऑयस्टर। मतलब बैग में स्पॉन लगाने के बाद पंद्रह दिनों में इसमें से ऑयस्टर की सफ़ेद सफ़ेद खुटियाँ निकल लगती है। यह मशरूम बैग में चारों तरफ निकलने लगता है। इस मशरूम में सबसे अच्छी बात होती है कि इसे किसान सुखाकर भी बेच सकते हैं। इसका स्वाद भी तीनों मशरूम में सबसे बेहतर होता है। बटन मशरूम की खेती कैसे की जाती है? बटन मशरूम में निम्न तापमान वाले क्षेत्रों में अधिक उगाया जाता है, लेकिन आप ग्रीन हाउस की तकनीक द्वारा यह हर जगह उगाया जा सकता है। सरकार द्वारा बटन मशरूम की खेती का प्रचार प्रसार को भरपूर प्रोत्साहन दिया जा रहा है। अब इसका उत्पादन 20 किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर से अधिक है। 10 पहले तक प्रति वर्ग मीटर मात्र 3 किलो ही था। उत्तर प्रदेश में इसका अच्छा उत्पादन होता हुआ हमें दिखाई देता है। अभी बटन मशरूम की बीजाई या स्पॉनिंग कैसे की जाती है? मशरूम के बीज को स्पॉन कहते हैं। बीज की गुणवत्ता का उत्पादन पर बहुत असर होता है, इसलिए खुम्बी का बीज या स्पान अच्छी भरोसेमंद दुकान से ही लेना चाहिए। बीज एक माह से अधिक पुराना भी नहीं होना चाहिए। बीज की मात्रा में कंपोस्ट खाद के वजन दो या अढ़ी प्रतिशत के बराबर ले। बीज की पेटी में भरी कंपोस्ट पर बिखेर दे तथा उस पर दो से तीन सेमी मोटी कंपोस्ट की एक परत और चढ़ा दे, अथवा जिसे हम देख सकते हैं। दोस्तों, हमारे देश में मशरूम का उपयोग भोजन और औषधि के रूप में किया जाता है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज, लवण और विटामिन जैसे उच्च स्तरीय खाद्य मूल्यों के कारण मशरूम संपूर्ण विश्व में अपना एक विशेष महत्व रखता है। जैसे भारत में मशरूम को खुम्ब, खुम्बी, भमोडी और गुच्छी आदि नाम से जाना जाता है। देश में बेहतरीन पौष्टिक खाद्य के रूप में मशरूम का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा मशरूम के पापड़, जिम का सप्लीमेंट्री पाउडर, अचार, biscuit, toast, cookies, noodles, jam, अंजीर मशरूम, सॉस, सूप, खीर, ब्रेड, चिप्स, सेव, चकली आदि बनाए जाते हैं। ये सभी उत्पाद ऑनलाइन भी प्राप्त किए जा सकते हैं या आप खुद करते हो तो आप ऑनलाइन बिक सकते हो। इसके लिए मशरूम की खेती बहुत ही अच्छी होती है। दोस्तों, विश्व में लगभग इसकी दस हज़ार जातियाँ हैं, जिनमें से सिर्फ सत्तर प्रजातियाँ ही खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती हैं। भारतीय वातावरण में मुख्य रूप से पांच प्रकार के खाद्य मशरूमों को व्यावसायिक स्तर पर खेती की जा सकती है। दोस्तों, आप ये जो देख रहे हो ये आयस्टर मशरूम है, ढींगरी जिसे कहा जाता है। इसकी खेती हम वर्ष भर की कर सकते हैं। इसके लिए अनुकूल तापमान 20 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड और सापेक्षित आर्द्रता 70 से 90 प्रतिशत चाहिए। ऑयस्टर मशरूम को उगाने में गेहूं व धान के भूसे और दानों का इस्तेमाल किया जाता है। यह मशरूम अढ़ाई से तीन महीने में तैयार हो जाता है। इसका उत्पादन अब पूरे भारत में वर्ष में हो रहा है। ढिंगरी मशरूम के अलग अलग प्रजाति के लिए अलग अलग तापमान की आवश्यकता होती है, इसलिए मशरूम पूरे वर्ष उगाई जा सकती है। दस कुंतल मशरूम उगाने के लिए कुल खर्च पचास हज़ार रुपये आता है। इसके लिए सौ वर्ग फीट में एक कमरे में रैंक लगाना होती है और आयस्टर मशरूम एक सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम से लेकर एक हज़ार रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बाज़ार में बिक जाता है। मूल्य उत्पाद की गुणवत्ता पर ही निर्भर करता है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से मतलब अपने रहने वाली जगह में इन किसानों ने आयस्टर मशरूम की खेती की है और उसे कैसे निकाला जाता है वो भी एक तरीका होता है जो हमें यहाँ पर पूरी तरह से दिख रहा है। जो किसानों ने अपने घर में बैग लगाई है और इस बैग के अंदर से मशरूम तैयार होने के बाद उसे निकाला जाता है और अपने ही मार्केट में या अपने पास पड़ने वाले नगर में बिका जाता है। और ये बिल्कुल पिछड़े तरीके से खेती खेती हम कर सकते हैं और अच्छी तरीके से कर सकते हैं। तो आज हम खुद राजेंद्र जी से इसके बारे में जानेंगे।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं मशरूम खेती के मार्गदर्शक राजेंद्र वसावे। आज हम mushroom farming के जो ट्रेनिंग है, जो हम एक छोटा सा गांव है, उस गांव में हमने मशरूम ट्रेनिंग का प्रोग्राम रखा हुआ है। तो चलिए हम देखते हैं मशरूम खेती का Step By Step कैसे बनाते हैं। जैसे हमने ये जो बैग बनाया है और इसको जो लगने वाला जो स्पोन, शास्त्रीय भाषा में इसे स्पोन कहते हैं, यानी हम बीज भी कहेंगे। तो ये जो बीज है और हमें जो लगने वाला है ये जो भूसा है, जैसा ये गेहूँ का भूसा है, अभी इसके अंदर जो हमने ऐड किया है, तो हमने जैसे लेयर, इसमें जो लेयर दिखाई दे रही है, ये लेयर है, तो ये आ, पहली लेयर है, दूसरी लेयर है, तीसरी लेयर है, चौथी लेयर है। ऐसे इसमें लेयर के हिसाब से हमने जो स्पोन होता है वो स्पोन यानी एक बैग में एक लेयर में 25 ग्राम जैसा है, होता है, तो एक बैग में 100 ग्राम बीज आता है। तो ऐसा ही हम जो एक के जी स्पोन होता है, एक के जी स्पोन में ये टोटल दस के दस बैग बनती है मशरूम बैग। तो आज हम जो करने जा रहे हैं वो मशरूम शेड है। मशरूम शेड शेड तैयार किया हुआ है, जैसे कि झोपड़ी जैसा है और साधारण है। और इसमें जो इंटरेस्ट लेने वाले हैं, जैसे हमारे साथ में सभी खड़े हैं, जो प्रशिक्षण लेने वाले हैं, बाहर से भी आए हुए हैं और लेडीज भी है। और इसमें मैं तो यही कहूँगा कि जो महिला है, महिलाओं के लिए ये यहाँ जो व्यवसाय है, जो बिजनेस है, ये बहुत ही अच्छा है और घर के अंदर है। दस बाय दस में आप ऐसे सौ बैग लगा सकते हैं। सौ बैग दस बाय दस जो रूम होती है घर के अंदर, आप झोपड़ी में लगाए या फिर पक्के कच्चे मकान में कहीं भी लगा सकते हैं। ऐसे सौ बैग या एक दस बाय दस की रूम में बैठ सकते हैं। और कम से कम जो जो एक बैग होती है, एक बैग में पौन किलो से लेके एक किलो और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ किलो तक का भी निकल सकता है, ज़्यादा भी निकल सकता है। तो आप समझ लीजिए कि एक बैग में से अगर एक केजी भी निकलता है मशरूम, ये आयस्टर मशरूम का है, और इसको जो वक्त लगता है, जो आज हमने बैग हैंग किया है यहाँ पर, और इस बैग में पंद्रह, अभी ठंडी का मौसम है, ठंडी के मौसम में पंद्रह दिन में या बीस दिन में भी निकल जाता है, कहीं पच्चीस तीस दिन भी लग जाते हैं। और इसको जो लगने वाला जो क्लाइमेट है, जैसे टेम्परेचर होता है बाईस से लेके तीस के अंदर इस, इसको जो टेम्परेचर चाहिए वो इसके लिए सही होता है। और जो आर्द्रता होती है वो अस्सी से लेके नब्बे के बीच में ही रहता है, ज़्यादा नहीं। तो आज ये हमने जो मशरूम बियार लगाए है, ये महिलाओं के लिए घर घर के अंदर ये बहुत ही अच्छा व्यवसाय है। और ये जो Mushroom Farming है, ये आप बारह महीने कर सकते हैं। इसको लगने वाला जो भूसा है, जो भूसा होता है, ये गेहूं का भूसा या फिर आप चावल का भूसा ले लीजिए, दादा।
दोस्तों, इस तरीके से आप कम लागत में ज़्यादा पैसा कमा सकते हो और आपको ज़मीन की भी आवश्यकता नहीं होगी। आपके पास अगर घर है तो आप घर में भी इसका उत्पादन ले सकते हो। मतलब 100 परसेंट फ़ायदे का सौदा ये हो सकता है। दोस्तों, इस तरह से ग्रामीण इलाकों में अच्छी तरीके से खेती करना यह भी बहुत ही अच्छा और अच्छी जानकारी के मुताबिक यह खेती की जा रही है। इसलिए ऐसे किसानों के पास हम पहुंचने की, ऐसे किसानों के पास पहुंचकर उनकी जानकारी आप तक लाते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर और लाइक करें।